जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 मई और 18 मई के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में कैसे परिवर्तन ग्रह नक्षत्रों में होंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, सभी कुछ जानेंगे हम विस्तार से। लेकिन उससे पहले आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं कि इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, नक्षत्र होगा, क्या योग बनेगा। सबसे पहले 17 मई की बात कर लेते हैं। 17 मई कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है, दोपहर बारह बजकर बयालीस मिनट तक। उसके बाद एकादशी तिथि लगेगी। इस दिन पूर्व भाद्रपद नक्षत्र रहेगा दोपहर दो बजे तक। उसके बाद उत्तर भाद्रपद नक्षत्र लगेगा। विष्कंभ नाम का योग बन रहा है। सूर्य वृषभ राशि कृतिका नक्षत्र में है और चंद्रमा सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट तक कुंभ राशि में रहेंगे। उसके बाद मीन राशि में चले जाएंगे। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा दोपहर दो बजे से अगले दिन सुबह साढ़े पाँच बजे तक। और इस दिन का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक है। अब बात करते हैं 18 मई की। 18 मई कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है, जो कि एकादशी तिथि शाम को तीन बजे तक रहेगी। उत्तर भाद्रपद नक्षत्र है शाम पाँच बजे तक। उसके बाद रेवती नक्षत्र लग जाएगा। प्रीति नाम का योग बन रहा है, ये सुबह तक ही बनेगा। उसके बाद आयुष्मान योग बनेगा। सोमवार का ये दिन है। सूर्य जो है वृषभ राशि कृतिका नक्षत्र में है और चंद्रमा मीन राशि में है। इस दिन का जो अभिजीत मुहूर्त है वो है सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। तो ये है ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। 18 मई को जो एकादशी है वो अपरा एकादशी के नाम से जानी जाती है, जो बहुत ही खास एकादशी है। माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत अच्छा ये दिन है। इसके अलावा देखिए सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है 17 मई को, जो बहुत अच्छा योग माना जाता है। तो चलिए अब हम जान लेते हैं विस्तार से कि ये जो दो दिन हैं ये आपकी दिनचर्या पर किस तरह से प्रभाव डालेंगे। इन दो दिनों के ग्रह नक्षत्र, क्या सावधानियां आपको रखनी है, क्या उपाय आपको करने हैं इन दो दिनों में जो आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे। सिंह राशि की हम बात कर रहे हैं और अगर हम चंद्रमा की स्थिति देखें तो चंद्रमा की स्थिति आपके अष्टम भाव में है, यानी आठवें भाव में चंद्रमा है। बहुत अच्छे अष्टम भाव में चंद्रमा नहीं माने जाते हैं, लेकिन यहाँ चंद्रमा को पीड़ित करने के लिए कोई ग्रह नहीं है जो चंद्रमा को पीड़ित कर रहा है, इसलिए स्थितियाँ कुछ हद तक आपके लिए अच्छी रहेंगी।
अगर आप अपनी ज़िंदगी के किसी विषय के बारे में कुछ परेशान हैं तो अभी आप कुछ ऐसे सवाल आपके मन में हैं कि आपको ज़िंदगी से क्या चाहिए या खुद को बहुत ज़्यादा उलझा हुआ आप पा रहे हैं, तो ये ऐसा समय होगा कि कोई व्यक्ति आपकी मदद कर सकता है। किसी व्यक्ति के सामने आप अपनी बातें अगर रखेंगे, विचार रखेंगे, तो आपकी बातों को कोई सुलझाता हुआ नजर आएगा, या फिर आप अपने आप से ही कुछ बातों को सुलझता हुआ पाएंगे। तो जो मानसिक अशांति आपके मन में थी वो आपकी धीरे धीरे दूर होती हुई दिखाई देगी। अपने कामों की तरफ आप ध्यान देंगे, अपने लक्ष्यों की तरफ आप ध्यान देंगे, आप क्या करना चाहते हैं इस बारे में आप विचार करेंगे और अच्छे से ध्यान केंद्रित करने की कोशिश भी करेंगे। अच्छा होगा कि आप अपनी ज़िंदगी के हर पहलू पर अच्छे से ध्यान दें और अगर कोई अवसर आपको ऐसा मिलता है जिससे आप कुछ कर सकते हैं, कुछ कर दिखाने का मौका आपको मिल सकता है, तो उस अवसर को बिल्कुल भी हाथ से ना जाने दें। हर अवसर को पकड़ कर रखें, क्योंकि छोटा ही सही लेकिन अवसर जो मिलता है उसमें आपको कुछ कर दिखाने का मौका मिलता है। काम के क्षेत्र में अगर आपके पास बहुत से विकल्प हैं जिनमें से कुछ सुरक्षित हैं और कुछ खतरे में भी हैं, तो आपको ये निर्णय लेना है कि आपको क्या करना है, आप किस तरफ जाना चाहते हैं, किस जगह आप अपने विचारों को प्रकट कर सकते हैं। उनकी अच्छाइयाँ, उनकी बुराइयाँ को ध्यान में रखते हुए आपको आगे बढ़ने की कोशिश करनी है। अगर आप इस कंडीशन में हैं कि आप किसी भी तरह के खतरे को झेल सकते हैं तो आप उस तरफ जा सकते हैं जहां आप जल्दी से जो सफलता की सीढ़ियां हैं वो आप चुन सकें। इन दो दिनों में कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी भी आपको सौंपी जा सकती है और देखिए उस जिम्मेदारी के बल पर आप अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत भी कर सकते हैं। आपको कुछ दूर के फ़ायदे यहाँ दिखाई देंगे और कुछ ऐसे ही फ़ायदे को सोचकर आपको आगे चलना होगा। इसलिए दूसरों की प्रेरणा के बगैर खुद पहल करके अपने काम को आगे बढ़ाना होगा। इंडिपेंडेंट आपको रहना होगा। दूसरों पर जब तक आप निर्भर करेंगे, दूसरों की मदद से आप काम करेंगे, तब तक आपका काम बीच में रुका रहेगा। इसलिए कोशिश करें कि आप जिस काम को आप खुद कर सकते हैं उस काम की तरफ आप बढ़ें। व्यवसाय, अब आपका अपना व्यवसाय है तो आपकी रचनात्मकता इस समय काम आ सकती है अपने व्यवसाय को आगे लेकर जाने में। कोई भी नई व्यावसायिक योजना शुरू करने से पहले उसकी अच्छे से प्लानिंग कर लें, ज़रूरी लोगों से बातचीत कर लें। पैसा कमाने के लिए ज़रूरी है किसी भी हाथ आए मौके को ना गंवाएं, चाहे वो आपके निर्णय लेने के लिए हो या किसी की बात को समझने के लिए हो या कोई छोटा ही मौका क्यों ना हो, लेकिन कैसा भी मौका हो उसे हाथ से नहीं गंवाना है। जल्दी और सही निर्णय लेने की क्षमता को आपको बढ़ाना है।
इससे भविष्य में जो चुनौतियाँ होती हैं उनसे लड़ने में आपको आसानी होगी। तो इस तरफ आपको ज़रूर ध्यान देना होगा। देखिए, अष्टम भाव के चंद्रमा है, अगर आप किसी भी तरह से विदेश से लाभ कमाते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा समय है। आपका जो इनकम है उसमें थोड़ी वृद्धि होती हुई दिखाई देगी और आपको इसे चीज़ को देखकर खुशी भी होगी। इसके अलावा दुश्मनों से थोड़ा सा सावधान रहना है, शत्रुओं से। शत्रु आप पर हावी हो सकते हैं इस समय, तो इसलिए शत्रुओं से थोड़ा सा सावधानी बरतें। प्रेम संबंध की बात करें, पारिवारिक जीवन की बात करें तो एक तो आज जो ग्रह नक्षत्र हैं उनकी स्थिति से आप जो दाम्पत्य जीवन वाले हैं उनके रिश्तों में गहराई होगी, उनका रिश्ता अच्छा रहेगा। अगर किसी बात को लेकर परिवार में कुछ परेशानी चल रही थी, कठिनाई चल रही थी, तो आप सलाह लेकर, घर वालों से सलाह लेकर उसको आप परेशानियों को हल कर सकते हैं। तो दोनों ही दिन आपके लिए सर्वोत्तम रहेंगे। एक दूसरे को परिवार वाले तरजीह देंगे, एक दूसरे की बातों को मानेंगे, एक दूसरे पर विश्वास भी करेंगे। अब स्वास्थ्य की बात करते हैं तो थोड़ी सी मानसिक अशांति ज़रूर आपके लिए रह सकती है, क्योंकि अष्टम भाव के चंद्रमा है, मानसिक अशांति तो देते ही देते हैं। और साथ ही अपनी जो जीवन साथी है उनकी सेहत का ख्याल आपको रखना है। चिंता की बात नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कुछ परेशानी दिख रही है तो जांच के लिए अवश्य लेकर जाएं, ताकि सेहत तो पूरी तरह से ठीक रख सके, रह सके। इस समय सेहत का सही तरह से ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। विद्यार्थियों की अगर बात करें तो विद्यार्थियों के लिए ये जो दिन है ये काफ़ी व्यस्तता भरे रहने वाले हैं। आपका मन भी पढ़ाई से इधर उधर भटक सकता है, अपने मन को कंट्रोल में रखना होगा। अब हम बात करेंगे देखिए अपरा एकादशी की। ये तो एक एकादशी तिथि है 18 मई को, बहुत ही खास है, क्योंकि एक तो एकादशी को ही बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है और ये जो एक अपरा एकादशी है, इस दिन जो इस दिन का उपयोग करता है, उपाय करता है, पूजा पाठ करता है, व्रत रखता है, उसके सभी कष्ट दूर होते हैं, सुख समृद्धि सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इसीलिए इसको अपरा एकादशी कहते हैं। और इस दिन भगवान विष्णु के साथ साथ माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं और अपने भक्त के घर को धन धान्य से भरती हैं। तो ये इस दिन आपको क्या करना चाहिए जिससे आपको इस दिन का पूरा लाभ मिल सके? अगर आप व्रत रखते हैं तो बहुत अच्छा है, अगर आप व्रत नहीं रखते हैं तो एक तो चावल का सेवन बिल्कुल भी ना करें और आप सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठें, अपने घर की साफ सफाई करें, मंदिर को साफ करें। अपने घर के मंदिर में भगवान विष्णु की प्रतिमा हो, मूर्ति हो, कैलेंडर हो, उसे रखें और उसके सामने घी का दीपक जलाएं। इसके बाद भगवान विष्णु को अक्षत फूल, कोई मौसमी फल आप चढ़ा सकते हैं, नारियल चढ़ा सकते हैं, कोई मेवा रखा है वो आप अर्पित कर सकते हैं। लेकिन विष्णु जी की पूजा में तुलसी का पत्ता ज़रूर रखें, उसके बिना पूजा अधूरी मानी जाती है। इसके बाद धूप दिखाकर श्री हरि विष्णु की आरती उतारें और एक लोटे में जल लेकर सूर्यदेव को जल अर्पित कर दें। इस दिन एक चीज़ ज़रूर करनी चाहिए, एकादशी की कथा या तो सुने या सुनाएं। ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। कथा का सुनना, एकादशी कथा बहुत महत्वपूर्ण होती है।
शाम के समय तुलसी का पौधा है उसके पास एक घी का दीपक ज़रूर जलाएं और वहाँ बैठकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करें और पूरे दिन मन में भी आप इस मंत्र को जपते रहें ताकि पूरा प्रतिफल आपको इस दिन का मिल सके। फिर अगले दिन 19 मई को आपको किसी गरीब को या तो भोजन कराना है या दान देना है। अगर आप दान देते हैं तो बहुत ही शुभ ये माना जाएगा, या भोजन कराते हैं किसी गरीब को तो भी बहुत ही शुभ ये माना जाता है। इस दिन का पूरा प्रतिफल आपको मिलेगा। भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी की कृपा के पात्र आप बनेंगे और आपकी जो परेशानियां चल रही हैं वो परेशानियां निश्चित रूप से आपकी दूर होती हुई दिखाई देंगी। तो इस काम को आप ज़रूर करें और इस दिन का लाभ आप उठा सकते हैं। तो दोस्तों, ये था दो दिन का राशिफल। और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।